हेलो गाईज, इस वीडियो मैं आपको 15 ऐसी टिप्स और ट्रिक्स बताने वाला हूँ जो आपने में को अकसर अपने गेमपलेज में यूज करते हुए देखा होगा तो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर देते हैं गाईज, कई बार क्या होता है कि स्कूल के अंदर वो जो सामने आपको एक बंदा दिखाए दे रहा है हाँ, वही पर, जहां से उसने में पर गोली चलाए वहाँ पर बंदे कैम करते रहते हैं तो ऐसे बंदों को निप्टाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है सिंपली उपर जाओ, एक छोटी सी यहाँ पर जंप लगाओ और देखो, बंदा नॉक डाउन तो यार ऐसा करके आप आसानी से किसी भी बंदे को जो यहाँ पर कैम कर रहा है आसानी से निप्टा सकते हैं अब गाईज, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं करा तो लाइक का बेटन दबा दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब करना भूलना मत अब गाईज, बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक की और तो गाईज, कई बार क्या होता है कि लैंड करते टाइम हमारे जो पूरा फोकस रहता है, वो रहता है एनमी पर बट हमको साथ में ही गाडियां भी स्पॉट करनी, जैसा कि लेफ्ट साइड कुछ नहीं है सामने की तरफ गराज में आप लोगो अगर देखोगे तो हैर उसके लिए दूर दूर जाना पड़ता है बहुत जादा टाइम पास हो जाता है अब गाईज, बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक के और ये ट्रिक काम कर रही है त्रिबल स्टोरी में त्रिबल स्टोरी में आपने अपडेट के बाद एक चीज नोटिस कियोगी कि ऐसा एक कुछ तो आया है, ठीक है यहां पर हम लोग हलका सा जंप लगाएंगे तो यहां पर आ जाएंगे अब यहां से हम लोग एनमी को आसानी से मार सकते हैं त्रिबल स्टोरी के अंदर आन दो बाहर रहेगा और आप वहां पर जाकर बैटोगे तो ऐसी कोई बात नहीं बंदा अंदर आ चुका है, अब यहां पर तुम्हारा भाई बैड गया है अब बंदा जैसे ही आएगा और उसके साथ देखो क्या होता है तो यहां पर बंदा आसानी से निपड़ गया तो यह ट्रिक यूज करना बहुत ही काम की है अब गाईज बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक की और जो की टू स्टोरी में काम कर रही है किसी भी टू स्टोरी में ये ट्रिक काम करती है सामने जो पैनिक रूम है सामने पैनिक रूम में बंदे कई बार कैम करते रहते तो यार ऐसे बंदों को मारने के लिए हमारे पास नेड नहीं था, smoke था तो हमने एक smoke कर दिया, अब smoke जैसे ही हो जाता है आपको simply ये gate खोल कर यहाँ पर आना है, एक खलकी सी jump लगानी है यहाँ पर आ जाना है, अब यहाँ पर धीरे धीरे करके उसके पीछे जाकर बैट जाओ और स्मोक जैसे ही हड़ता है अब बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक की और तो यार सेम सिचुईशन है ठीक है बंदा वहाँ पर कैम कर रहा है हमारे पास ग्रिनेट नहीं है यह हम लोग मान के चलते हैं तो हम लोग क्या करेंगे स्मोक फैला देंगे ठीक है एक स्मोक दो स्मोक फैला दिया स्मोक बन गया अब यार हमको क्या करना है देखो स्मोक में से निकलना है और यहां से हलका से एक जंप लगाना है जंप लगाई अब यहाँ पर हम लोग एज पर बैट गए अब यहाँ से आप लोग देखो आसानी से उस बंदे को निटा सकते हो बंदे को पता ही नहीं चलेगा कि आप वहाँ पर कब गए ठीक है तो यार यह ट्रिक भी कमाल की है अब गाइस बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक की और यह का अब यहाँ पर आपको क्या करना है एक हलका सा जंप लगाना है और थोड़ा सा कैमरे को स्टेबल हों दे रहा है मतलब रुख जाना है ठीक है कैमरा स्टेबल होगा जंप का पेटन दबाओगे सीधा उपर आ जाओगे और यहाँ से आपको जैसे बंदे का फुर्ष्ट्रे ठीक है और आपको हाइड का बहुत जादा आडवांटेज मिलेगा पहले गया होता था पहले आपको सामने वाली टू स्टोरी पर चड़ना होता था फिर चट पर चड़ो फिर यहां से यहां पर कूदो बट यार अभी इस ट्रिक की मदद से यह काफी आसान हो गया है बस आ यहां पर हलका से जम मारना है जम मारा यहां पर आ गए अब यहां पर आने के बाद आप लोग जम लगा कर थोड़ा सा और उपर भी आ सकते हो और गेट के पीछ छुप भी रह सकते हो बंदा जैसे आएगा उसको पता ही नी चलेगा यहां पर भी कोई रह सकता है तो यहां जैसी घर में आता है, सेम ट्रिक आपको अपना नहीं है हलका सा जंप लगाओ, यहाँ पर आ जाओ और उसके बाद गेट की तरफ बैड जाओ अब जैसी बंदा आएगा, वो उधर की तरफ जाएगा और आपको यहाँ से निकल के दे देना है बंदे को इसी घर में एक और ट्रिक काम करती है और वो ट्रिक हर घर में काम करती है तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जाना है कई बार क्या होता है, क्यार पैनिक रूब में बंदे कैम करते रहता है और कैमपर को भाई मारना बहुत जागा बिश्किल रहता है ठीक है, Camper को Cam करकी मारना पड़ता है जो भी हो formula तो यह ऐसे situation में आपके पास grenade नहीं है, ऐसा मैं माल लेता हूँ ठीक है, तो आपको क्या करना है, smoke फैला देना है फटा फट smoke कर दो, ठीक है जिते भी smoke कर दो, एक है दो है, जो भी है मतलब उसको दिखाई ना दे, इतना smoke कर दो, ठीक है smoke होने के बाद आपको क्या करना है कि यह जो खिड़की है यहाँ पर आना है, हलका से एक जंप लगाना है और आगए आप लोग एज पर एज पर आने के बाद यहाँ से बंदे को ट्रोल भी कर सकते हो जैसा कि मेरे पास अभी ग्रेनेड है तो मैं ग्रेनेड से भी निप्टा सकता हूँ या तो सीधा जाओ और और बंदे को निप्टा दो तो यार ऐसा करके आप आसानी से बंदों को निप्टा सकते हो तो है ना कमाल की ट्रिक अब गाइस जो हमारी अगली ट्रिक है वो उन घरों में काम करती है उन स्कॉड हाउस में काम करती है जहां पर ये टंकी रहती है तो चट पर हम लोग जाते हैं चट पर जब भी आप जैसे माल लोग मैं रश कर रहा हूँ थिक है तो जैसे कि माल हो कोई बंदा आप पर रश कर रहा है तो यहां पर आपर बैट जाओ बंदे को पता नहीं चलेगा बंदा यहां पर गया कैसे मतलब दिखाई देगा ही नहीं तो क्या पता चलेगा थिक है तो है ना कमाल की trick comment में बता देना ठीक है अब guys हमारी सबसे favorite trick जो की काम करती है apartment के अंदर apartment में बहुत सारे लोगों ने बोला था भाई हम लोग जब jump मारते हो तो हम लोग गिर जाते हैं आप कैसे perfectly कर लेते हो ये trick तो यार देखो आप लोग कहीं और से jump मारते होगे लेकिन आपको jump मारना है यहाँ से ठीक है ये देखो नीचे बंदा cam कर रहा है हम लोग उपर cam कर रहे है ठीक है ऐसे situation बहुत बार होती है तो आपको simply क्या करना है यहाँ से आए यहाँ पर jump लगाना है ठीक है एक खलका से jump लगा है और आ गया आप लोग ठीक है बहुत ही perfect trick है और यहाँ पर जो भी cam करेगा उसको आप लोग आसानी से दे सकते हो अब यहाँ से हलका से धका दो यहाँ पर आ जाओगे अब इस वाले floor पे जो भी cam करेगा उसको भी आप लोग आसानी से दे सकते हो ठीक है और उसके बाद हलका से धक्का दे के नीचे आ गए तो नीचे वाले बंदों को तो ऐसी दे सकते हो इस साइड से भी same situation हा ठीक है यही को ना उसस इड मैं को न इससाइड भी य्यको ना यहाँ पर आओ, हलका से जंप लगाओ, और ये देखो, आप आ गए, बिल्कुल 100% ट्रस्ट कर लो, ठीक है, हाई एंड एखिल ने बताया था, इसा बोल के, यूज कर सकते हो, देखो, सेम चीज में कर रहा हूँ, ठीक है, और बिल्कुल भी, बिल्कुल भी मिस्टिक नहीं होगी पर आम से हो रहा है, ठीक है, तो ऐसा करके, आप यहाँ पर जो भी बंदे कैम करते हैं, मतलब आपके नीचे वाले फ्लोर बार, आप भी उपर कैम्पी कर रहे हो, शायद, या फिर जो भी हो, तो आप लोग इसका फाइदा उठा सकते हो, यहाँ पे यह को ना, और वहाँ पर वह को ना, ठीक है, दो कोने याद रख लो, और यहाँ से नीचे वाले कितने भी फ्लोर पर कितने भी बंदे कैम करें, उनको आप लोग आसानी से निप्टा सकते हो, बहुत ही पॉफेक्ट ट्रिक है, अब गाईज, हमारी जो अगली ट्रिक है, वो काम कर रही है, पर आने के दो फायदा है, पहला फूरा नहों आप लोग क्लियर कर सकते हो, ठीक है, आपको हाइट का फायदा मिलेगा, और जोन अगर उल्टा सिधा बना तो यहाँ से भी, जैसा कि आपने एक गेंपले में देखा होगा, जोन हमारा उल्टा बना था और पीछे बंदा था तो यहाँ पर जैसे ही बंदा आता है, आपको आपको इसको निप्टा सकते हो, ठीक है, तो है ना कमाल की ट्रिक, अब गाइस बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक के और तो यहाँ देखो, मिलिटरी बेस में बहुत ही परफेक्ट ट्रिक है, ठीक है, छत पे से जो बीच वाल लगाना है, सीधा, सीधा लेजग्रैब, और बंदा निपट जाएगा, बहुत ही कमाल की ट्रिक है, ट्राइ करना, फिर मेरे को बताना, ठीक है, बिना ट्राइ कि यह मत बताना, यह नहीं काम कर रही है, ठीक है, ठीक है, कई बार होता है, मतलब बार बार नहीं होता, तो यहां पर उतरो एक जम्प लगाओ यहांपर आ जाओ फिर जम्प लगाओ आ गये फिर जम्प लगाओ यहांपर आ गये अब यहां पर बता ओ मिर gotta किसका ध्यान जाएगा भthree किसी कह द्हान नहीं जाने वाला यह आपने रेखर ऐस laquelle ईखर अगर आपके पास गण यह कर तो यार दोनों चीज़ आपको कर सकते हो बहुत ही कमाल की ट्रिक है ठीक है तो ये भी कर लेना प्रैक्टिस बहुत ही काम में आने वाली है अब गाइज प्रिजन के वेर हाउसे जो नए बने हैं उनकी छट पर कैसे चड़ा जाए कई बार ड्रॉप हमारा अटक जाता है जो दबो पर आओ यहां पर आप लोग जंप लगाओ तो भी हो जाएका नहीं तो यार ऐसे मुंडी करो एक जंप लगाओ आजाओ गया आसानी से तो बहुत ही आसान ट्रिक है और पहले भी इसके बारे में वीडियो बनाई थी अब गाइस कमेंट में में को बताओ कि आपको य वीडियो नई डालने के लिए लव यू